डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्टाक टीवी कैनेड़ में पाइलेट्स की कमी को दूर करने के लिए मजीद तब्दीलियों की जरूरत है, हुकाम ने नई तजवी से दी कैनेड़ से मजीद फाइफाइटर्स ऑस्टेलिया भेज़े जा रहे हैं, आएंदा दिनों में ऑस्टेलिया भेज़े जाने वाले फाइफाइटर्स की तादा 87 हो जाएगी टॉनर्टो समेट कैनेड़ के कई शहर शदीद सर्दी की लपेट में शहरियों के लिए शदीद बारिच और बरबारी की वर्निंग एरपोर्ट्स पर फजाई आपरेशन मुतासिर हुआ है क्योबे के वजीर मेहनत का कहना है कि सूबे में मजदूरों के खल्लत दूर करने के लिए कोशिशे कर रही है मौन्ट्रियाल में रोशनियों का दुनिया का बड़ा मेला मुन्तजमीन ने पांच लाग सजाएद अफराव की शिरकत की तवक्व की है मौस्मी खरावी के सबब मौन्ट्रियाल में फलाइट स्ताखिर का शिकार मुसाफरों की जानब से शदीद घुस्से का इज़ार किया गया एरपोर्ट्स अमने के नामुनासिब रवाईए की भी शिकाया की गई दुनिया के बेश दर मुमालिक में ने साल का आगास नियूजिलेंड के शहर आउकलेंड और उस्टेलिया के शहर सिड्नी में ने साल दो हजार बीस का आगास हो गया अमरीकी वजीर खरजा के एक मामें मुत्तादा के सेकेर्टी जरनल से मुलाकात अमरीका के एराग शाम पर हमले का दिफा किया हैटलाइंज आपने जौनी खबरों की तफसील शामल करेंगे स्प्रेक के बाद के अ. Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst and I've served the Canadian Government for 16 years. I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream Do it once, do it right Swami Kashi Guru Ji का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं Swami Kashi Guru Ji is a specialist in bringing back your loved ones He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours आपके depression, family, court problems और बेशुमार मसायल के हल का दावा करते हैं Swami Kashi Guru Ji से राप्ता कीजिए 647-765-6311 647-765-6311 Address 565 Markham Road, Scarborough विफाके हुकाम की जौनिप से कहा गया है कि कैनड़ा में पाइलेट्स की कमी को दूर करने के लिए मजीद अबदीलियों की जरूरत है उन्होंने ये नतीज़ा एक Scale Development Program के जरिए अखस किया है मजीद हवाल इस रिपोर्ट में विफाके हुकाम की जौनिप से कहा गया है कि कैनड़ा में पाइलेट्स की कमी को दूर करने के लिए मजीद अबदीलियों की जरूरत है उन्होंने ये नतीज़ा एक Scale Development Program के जरिए अखस किया है मुकामी मीडिया के मताबक हुकाम की जानिप से एक तच्वीज दी गई है जो खेर मुलकी एरलाइंस में भी इस्तिमाल की जाती है के अगर केनडा को अपनी जरूरत के मताबक पाइलेट्स बरहाने हैं तो ट्रेनिंग के दौरान उन्हें अदाईगी की जानी चाहिए इस मनसूबे के तहट पाइलेट चंद सालों तक एरलाइन में खदमात पराहम करने का पाबंद होगा एक अंदाजे के मताबक दो हजार पच्छिस तक इंडास्टरी को साथ हजार तीन सो नए पाइलेट्स की जरूरत होगी लेकिन इसमें तीन हजार की कमी का सामना करना पड़ सकता है कैनिडा भर से फारफाइटर्स औरस्टेलिया जा रहे हैं ताके महां पहले से मौझूद फारफाइटर्स के साथ शामिल हो जाएं ताके वहां जंगलाफ में लगी आख पर काबू पाया जा सके मजीद जानते हैं इस रिपोर्स में आस्टेलिया बेज़े गए हो फाज़े रहे कि आस्टेलिया में नवंबर के महीने से जंगलाफ में लगने वाली आग बेकाबू है जबके इसके नतीजे में दस अफ्राद हालाग और एक हजार से जाएद घर तबाह हो गए हैं टॉरंटो से खबर शामल करेंगे आपको बताएं टॉरंटो समेथ कैनेडा के कई शहर शदीद सर्दी की लपेट में हैं जबके मश्यकी कैनेडा में तकरीबं दोसों के करीब फ्लाइट्स मनसूख या ताखिर का शिकार हो गए हैं वसी जानते हैं इस रिपोर्ट में इंवार्मेंट कैनेडा के जानिब से मौन्ट्रियाल शहर के लिए शदीद बर्वारी की वार्निंग जारी की गई है जिसके सबब शेहरियों को ड्राविंग के दौरान शदीद मुश्किलात का सामना करना पर सकता है मौसमी खराबी के सबब कई फलाइट साखिर का शिकार हुई ताहम टूडो इंटेनाशनल एरपोर्ट पर फलाइट साखिर का शिकार होने के सबब मुसाफरों की जानिब से शदीद घुसे का इजहर किया गया निजी एर लाइन की परवास को हैली फेक्ट से हिमिल्टन जा माहरीन के जानिब से शेरियों को शदीद मौसमी हालाग से मुदालिक तयार रहने का मचवरा दिया गया है। के सूबे में मजदूरों की कमी के मसले से जल सा जल निमतने की जरूरत है और उनके पास एक ऐसा मनसूबा है जो अंग्रेजी बोलने वालों के लिए पुरकशिश है। के सूब्सकारी की शरत जादा है। 2016 के अदादो शुमार के मताबिक उनकी तादाद 12,000 के करीब थी। उनकी जानिब से कहा गया है कि उन्होंने एडवाइजरी बोडी को हिदाया दी है। के अंग्रेजी बोलने वाले क्यूबिकर्स की मुश्किलाग की निशान दही करें ताके इस मसले का हल निकाला जा सके। मौंट्रियाल में लाइट शो में हाल या चुटियों में पांच लाग के करीब अफराग की शरकत मतवक्य है लावील में दस लाग लाइटों के मजमुए में ये दुनिया का मुनफरत शो है। लाइट शो के मुन्तजम का कहना है कि वो दुनिया में ऐसी चीज़ें जाद करना चाते हैं जो पहले किसी ने न की हो। हाईवे 15 के करीब एक फुटबॉल गराउंड के साइस की जगा को उन्होंने एक अलगी रोशनी की दुनिया में तब्दील कर दिया है जहां मल्टी मीडिया इंस्टॉलेशन में तकरीबं दस लाग रंग बरंगी लाइट्स लगाई गई हैं उन्होंने अपने शो के लिए डिजाइन करदा लाइटों के बारे में बताया कि उन लाइटों ने उन्हें खयाली दुनिया तफ्ली करने का मौका दिया है उनके मताबे कि दुनिया का सबसे बड़ा लाइट शो है यहां नबस LED किसी भी दूसरे मुतबादल से कम तावनाई इस्तमाल करती है रोशनियों को ड्राविंग के दौरान शदीद मुश्किलात का सामना करना पर सकता है मजीद जानता है इस रिपोर्ट में टॉरंटो समेट कैनेड़ा के कई शदीद सर्दी की लपेट में है जब के मश्कि कैनेड़ा में तकरीबं 200 के खरी फ्लाइट्स मनसुख या ताखिर का शिकार हो गई है इन मामेट कैनेड़ा की जानिब से ऑंटेरियो के बड़े हिस्से के लिए शदीद बारिश और बरफबारी की बॉर्डिंग जारी की गई है शेरियों को हिदायत की गई है कि सफर के दाराने अतियाती तदावीर अख्तियार करें और फ्लाइट्स की मनसूखी और ताखिर के लिए तयार रहें जब कि सुबाई पुलिस ने कहा है कि मोटर साइकल सवार गयर जरूरी सफर से इश्तनाब परते हुकाम की चानिफ से कहा गया है कि शदीव बरबारी के सबब शेहरियों को बिजली की बंदिश का साम ना करना पड़ सकता है अमरीका के वजीर खारजो माइक पॉमपियों ने अक्वाम मतादा के सकेर्टी जरनल के साथ मुलाकात में अमरीका के एराक शाम पर हमले का दिफा किया मैک پامپیو نے قوام متعددد کے سیکیرٹی جنرل کے ساتh ملاقات میں امریکہ کے عراق شام پر حملے کا دفاع کیا وزارت خارجہ کی ترجمان مورگن آر ٹیکس نے کہا کہ وزیر خارجہ نے سیکیرٹی جنرل کے ساتھ हाل ہی میں عراق شام میں امریکی حملے کے حوالے سے گفتگو کی ہے اس حملے میں ایک امریکی شہری کی موت ہو گئی اور کئی دیگر امریکی شہریوں کی زندگی خطرے میں پڑ گئی मिस्टर पॉंपियों ने हमले का दिफा करते हुए बार बार कहा कि ये कारवाई दिफाई मकस्त ने की गई थी काबले जिकर है कि अमरीकी मैक में दिफा ने कहा था कि एराक के करकोक शहर में हिजबल्ला बागियों के हमले के जबाब में अमरीका ने एराक और श्याम में पांच हिजबुल्ला गूर्पों के खलाफ डिफाई हमले किये थे हिजबुल्ला बागियों के इस हमले में एक अमरीकी ठेकेदार की मौत और चार पाजी जखमी हो गए थे हाल ही में अमरीकर की तरफ से एरान की इमायत याफता बागियों समेथ हिजबुला पर किये गए हमले में 25 हलाक और 51 दीगर जखमी हो गए थे इसे के साथ एटाग टीवी के पाकतान स्टुडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों और आप देश के लिए देखते रहिए टाग टीवी